Hi guys, so welcome to you all to Amul Facebook page live. आज मैं आपकी दोस्त और होस्ट Chef Rima Das और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरी चीज़ी Amul पनीर कोफ्ते की रेसिपी, जो प्योर वेज है, विदाउट अनियन गार्लिक है। सामने ही नवरात्रि आने वाली है हम लोगों की दुर्गा पूजा। तो ये आप फास्टिंग के टाइम में खा ही सकते हैं और भोग भी लगा सकते हैं माता रानी को। और इधर पे आप देख सकते हैं पूरा Amul के पूरा प्रोडक्ट सजाए हुए हैं। इधर पे Amul के दूध, दही से लेकर butter से लेकर आइसक्रीम से, chocolate से, मिल्क शेक से बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। और इसी में से कुछ प्रोडक्ट को लेके हम आज बनाएंगे। इधर पे देख ही पा रहे हैं मेरे पूरा इंग्रेडिएंट सजी हुई है। तो झटपट हम देख लेते हैं आज हम कैसे बनाने वाले हैं। Amul के प्रोडक्ट से बनाने वाले हैं चीज़ी मलाई पनीर कोफ्ते। चलिए, तो इसके लिए पहले क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हमने लिया है ये हम आपको शो कर देंगे, ठीक है। तो फर्स्ट हमने लिया है पनीर। इधर पे 400 ग्राम पनीर है जो कद्दूकस किया गया है, I mean grated है। और इसके साथ है आपका उबले हुए काजू और मगज़ का पेस्ट। इधर पे है Amul दूध, Amul गोल्ड का, जो प्योर एकदम, जो टोन नहीं है, एकदम पूरा फुल क्रीम Milk है। तो ये Amul गोल्ड का दूध। इधर पे है Amul चीज़ जो हमको मिलता है, तो ये Amul चीज़ आपका ग्रेटेड किया हुआ है। इधर पे खड़े मसाले हैं, गरम मसाले। इधर पे लौंग, इलायची, दालचीनी, स्टार अनीस और इधर पे है आपका तेज़पत्ता। इधर पे हमने बस जिंजर पेस्ट लिया है क्योंकि वेज में जिंजर ही अलाउ होता है। और ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज़ है, ये हमने आमंड और किशमिश को एकदम ऑयल में फ्राई कर लिया है। उसके बाद उसका बस विदाउट वाटर इसको पेस्ट कर लिया है। इसके बाद इधर पे है कसूरी मेथी जो उसका पाउडर है, हमने पाउडर कर लिया है। इधर पे है नमक और चीनी, ब्लैक पेपर, गुलाब जल। इधर पे है कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी ये गार्निशिंग के लिए है। इधर पे है मैदा, गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी धनिया पत्ता। इधर पे हम यूज़ कर रहे हैं Amul butter और Amul के फ्रेश क्रीम भी है जो मैंने इधर पे बॉटल में डाल लिया है। लगेगा तेल। बस यही सबसे हम बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं कैसे हम बनाते हैं पूरा। तो इसके लिए सबसे पहले हमको लगेगी एक जो है थाली, या आप कोई भी प्लेट वगैरह यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमको कोफ्ते बनाने हैं तो इसके लिए थाली को ऐसा होना चाहिए, पीतल का थाली यूज़ करेंगे तो अच्छा होगा। तो सबसे पहले इसमें हमने थोड़ा सा जो घी है, Amul वाला घी है, इधर पे रखा हुआ है। तो Amul का जो घी है ये हमने थोड़ा सा इसमें लगाया हुआ है। तो फर्स्ट हम जो पूरा जो पनीर है कद्दूकस किया हुआ उसको हम दे देंगे।
इसमें हम पहले कुछ नहीं देंगे, हमारे हाथ का जो ये पोर्शन है इससे हम इसको मलना स्टार्ट करेंगे फर्स्ट। और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है Amul पनीर के साथ, क्योंकि Amul पनीर जो है बहुत ही सॉफ्ट रहता है। इसको ग्राइंड करना भी बहुत आसानी से हो जाता है और ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग रहता है आपको, क्योंकि आप जितने अच्छे से मलेंगे ये उतने ही अच्छे से आपके नरम कोफ्ते बनेंगे। स्ट्रेट देखिए कैसे अच्छे से ये धीरे धीरे बाइंडिंग हो रही है, पहले नहीं हो रही थी। तो ऐसे ही हमको करते जाना है कोफ्ते के लिए। और हमने जो घी लगाया हुआ है Amul का, जो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा इसके अंदर। ये बहुत अच्छे से देखिए, मैदे, हम जैसे मैदे का डो बनाते हैं ये आस्ते आस्ते वैसे बन जाएगा। इसको एकदम मुलायम तरीके से देखिए कैसे अच्छा डो बन रहा है। इसमें मैं एकदम क्लासिक जो कोफ्ते होते हैं, मैंने इसका जो अंदर वाला जो स्टफिंग है उसमें मैंने थोड़ा सा इसको इनोवेशन दिया है जो बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोगों को। चीज़ी मैंने इसीलिए इसको बोला है, मैंने नाम दिया है। लेकिन बाहर का जो कोटिंग है मैं एकदम सादा क्लासिक रख रही हूँ। देखिए एक ताकाও जाते ये ना है।
30 মিনিটে শেষ করতে বলছে, 30 মিনিট শেষ করতে বলছে, 30 মিনিটে শেষ করতে বলছে।
ओके के बोल who is saying?
Dream catcher.
Okay
আর অনিতা দি বলছে too much late.
okay, सो इसको अच्छे से गूंदना पड़ेगा। इसको ग्रेवी के लिए ज़्यादा हमको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ये बहुत ही देखिए बहुत ही सॉफ्ट तरीके से बन गया है। अभी हम इसमें थोड़ा सा जो है मैदा ऐड करेंगे। मैदा ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा सा ही ऐड करेंगे, 1 चम्मच के करीब, क्योंकि ये आपको बाइंडिंग में हेल्प करती है। ज़्यादा देंगे ना तो ये जो मैदा जो है ना, ये आपको जब फ्राई होने के बाद जब आप खाएंगे तो वो पूरा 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 देख रही हूँ ना मैं, तो खाने के टाइम ना वो थोड़ा सा आपको मैदा वाला कच्चा कच्चा लगेगा। तो बस हमारा देखिए डो पूरा रेडी हो गया है। ओके, डो हमारा बनके रेडी है। ठीक है, इसमें से ये डो कैसे रेडी हुआ है आप कैसे देखेंगे, ऐसे आपने बॉल ले लिया। आप जब इसको बनाएंगे ना तब आपको देखिए इसमें कोई क्रैक्स नहीं है, इसका मतलब आपका डो रेडी है। तो ऐसे ही हम बस कुछ इसमें से पोर्शन कट कर लेंगे। इससे आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा कि 400 ग्राम से आपको कितना सारा आपका कोफ्ते बन पाएंगे। ओके, क्रैक नहीं बहुत कुछ। ओके, तो हम फटाफट बॉल बना लेते हैं।
Amul का पनीर आपका इतना ही सॉफ्ट है ना, ये देखिए फोकस है। Amul का पनीर जो है ये इतना ही सॉफ्ट होता है कि इससे ये जो बॉल्स है बहुत आसानी से बन जाते हैं। इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, जल्दी ही बन जाती है। बस आपको ये जो बॉल्स बनाना है ये थोड़ा सा, और इंग्रेडिएंट तो थोड़ा सा रेडी कर लेना पड़ता है। बाकी का जो है आपका पूरा जो काम है, Amul क्रीम, Amul चीज़, Amul दूध, ये तो आपका टेस्ट ला ही ले लेता है। सो लाता ही है तो प्रॉब्लम नहीं है। इधर पे मैं बड़े बड़े कोफ्ते बना रही हूँ। सो मेरा इधर पे 2 4 6 8 6 8 9 10, मेरे इधर पे टोटल 400 ग्राम में बड़े बड़े 10 कोफ्ते बन जाएंगे। हमारे इधर पे 10 जो बॉल है पूरे बन गए हैं, 10 जो बॉल है पूरे बन गए हैं। तो हम ये वाला बॉल ले लेते हैं। अभी इसका बनाएंगे स्टफिंग। स्टफिंग के लिए इधर पे हम पूरा चीज़ नहीं लेंगे, इधर पे हम पूरा 1 कप चीज़ ग्रेट किया हुआ लिया है, पूरा नहीं लेंगे, इसको हाफ लेंगे। और मैंने ये जो आमंड और इसकी जो पेस्ट बनाई थी ये ले लेंगे। अब इसके बाद हमको थोड़ा सा फिर से हाथ लगाना पड़ेगा। इसको पूरा एकदम एक साथ हम जैसे मावे को मिक्स करते हैं वैसे पूरा दोनों मिक्सचर को एक साथ कर लेना होगा। ये मैं करके रख सकती थी, लेकिन मुझे आप लोगों को दिखाना था। देखिए कितना सुंदर जो स्टफिंग है वो भी कितना डबल हो गया है, देखिए। तो और इसका खुशबू बहुत अच्छा होता है, चीज़, आमंड और किशमिश वाला। हम इसमें काजू नहीं ऐड करेंगे। तो इसके बाद हमारी जो गोली थी एकदम नरम वाली, तो हम इसको इसकी कटोरी बना लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा करके, ज़्यादा नहीं, नहीं तो फट जाएगी, थोड़ा करके स्टफिंग ऐड करेंगे। इसके मुंह को बंद कर देंगे। फिर हम इसका, जैसे हम पहले कोफ्ता बनाए थे लड्डू वाली, फिर से इसका ऐसे बॉल बना देंगे। ठीक है, तो मैं इस बार इसको पूरा बना के इस प्लेट में रख दे रही हूँ। मेरे प्लेटिंग के लिए इतना सारा तो नहीं लगेगा, मेरे 4 पीस हो जाने से हो जाएगा। तो मैं इधर पे आप लोगों के लिए 5 ठो कोफ्ते बना लेती हूँ, मतलब 200 ग्राम पनीर के हिसाब से दिखा रही हूँ। छेना जितना आपका ये पनीर जो है, जितना आप अच्छे से इसको गूंदोगे इसकी कटोरी उतनी अच्छी बनेगी। 3 बॉल्स हो गए हैं।
इधर में किशमिश है, काजू किशमिश है, आपका आमंड है, वो भी तला हुआ है घी में थोड़ा सा, तो इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आता है। और चीज़ के लिए जो मिठास और नमक का जो बैलेंस है अंदर में स्टफिंग का, वो भी आपका बहुत अच्छा लगता है। और काजू से आमंड आपको पता ही है कि आमंड आपका ज़्यादा हेल्दी होता है। तो मैंने इधर पे 5 बॉल्स बना लिए हैं जो मुझे दिखाना है। थोड़ी सी सफाई कर लेती हूँ, फिर इधर पे हम ले लेंगे छोटी वाली जो हमारी नॉन स्टिक पैन है, इसको थोड़ा सा डीप फ्राई करना पड़ता है कोफ्ते को अच्छे से। এটা আমাকে একটু কোথায় একটু কথা বলি, গল্প করি, শুনলাম মন। तेल तो हमारा गर्म हो रहा है। इसमें से एक बात बोल देनी चाह रही हूँ कि जो मैं आज जो सिखा रही हूँ आपको, जो ये चीज़ी मलाई जो पनीर कोफ्ते हैं, ये खाने में तो स्वादिष्ट बनते ही है, लेकिन उसके साथ साथ ही बहुत ही हेल्दी होते हैं, क्योंकि हमने आपने देखा है मैदा जो है बहुत ही कम यूज़ किया है और उसके साथ अंदर आमंड यूज़ किया है। ये बच्चों से लेके आप जो एजेड लोग भी है वो भी खा सकते हैं। हम चीनी यूज़ किया है, थोड़ा सा चीनी यूज़ करेंगे, लेकिन आप चीनी के बदले शुगर फ्री भी या शुगर फ्री ड्रॉप भी यूज़ कर सकते हैं, हेल्दी वर्जन। और जो क्रीम वगैरह, मैं जो ग्रेवी है, जो मलाई पनीर कोफ्ते की जो मलाई वाली जो ग्रेवी है, वो मैं पूरी की पूरी आपके ट्रेडिशनल दिखा रही हूँ। आप चाहे तो बाद में इलायची के जो पाउडर है वो बहुत लोग यूज़ करते हैं, वो इत्र वगैरह भी यूज़ करते हैं, लेकिन मैंने इधर पे केसर डालते हैं, बहुत लोग केसरी बनाते हैं, तो मैंने एकदम पूरा वाइट वाला ग्रेवी इस बार मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, तेल थोड़ा सा अच्छे से गर्म हो जाए, हम थोड़ा सा ऐसे डाल के देख लेंगे। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारे बॉल्स हैं, तेल गर्म हो चुका है, हम एक एक करके मैदे में इसको डाल के हल्का हल्का सूखे मैदे में इसको ऐसे कोट कर लेंगे हल्के हाथों से। इसको हल्के आंच पे ब्राउन होने तक पकाना है, नहीं तो आपका बाहर से तो पक जाएगा लेकिन अंदर वाला जो है वो कच्चा रह जाएगा। हमने एकदम ही ज़्यादा मैदा यूज़ नहीं किया है, इसीलिए हमको इसको धीरे धीरे कम आंच में पकाना पड़ेगा। तो कोफ्ते नरम भी बनेंगे, बाहर से क्रिस्पी भी बनेंगे।
आप चाहे तो इस तेल में ना थोड़ा सा, अगर आपको लगे कि आप थोड़ा सा और फ्लेवर ऐड करना चाहते हैं तो Amul घी भी है, तो आप Amul घी भी इसमें डाल सकते हैं। এটা এখানে একটু বসে জিঙ্গেলের থেকে বলটা নাও। तो ये देखिए, मैं साइड से फ्रंट कैमरे से दिखा रही हूँ। इसका जो मतलब स्मेल है बहुत अच्छा आ रहा है, कलर भी बहुत अच्छे से निकल रहा है, कोई भी क्रैक्स नहीं है। तो ऑलमोस्ट बन चुका है। ओके, तो मैं इसको अच्छे से अभी तो ये बहुत ही, अगर अच्छे से आप इसको मल के फिर बनाओगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट होता है, बहुत अच्छा, एकदम परफेक्ट बना है। स्मेल भी बहुत अच्छा आ रहा है इसका। तो इसको हम कर देंगे साइड, थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे इसको और हम झटपट इसका बनाएंगे अभी ग्रेवी। और एक पैन ले लेंगे, इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच ऑयल, ज़्यादा नहीं, 1 चम्मच Amul butter,
ওটা আছে, Amul butter টা উল্টে আছে, Amul butter টা উল্টে আছে।
ठीक, अच्छा ठीक है। अभी इसमें हम डाल देंगे पहले तो खड़े मसाले, तो तेज़पत्ता, स्टार अनीस, पहले मैंने बोल दिया था क्या क्या मैंने डाला है। उसके बाद हम ले लेंगे जिंजर पेस्ट, बस 1 टेबलस्पून है, ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। हाँ, इसका फ्लेवर ठीक से आ रहा है। तो हम इधर से क्या करेंगे, जो स्टार अनीस है, इन दोनों को निकाल लेंगे। उसके बाद ले लेंगे ये जिंजर का पेस्ट, ये भी फ्राई हो चुका है। इसके बाद हम जो 1 कप जो लिए थे उबले हुए काजू और मगज का पेस्ट, इसमें मैंने 50 ग्राम काजू और 25 ग्राम मगज यूज़ किया है। दोनों को पानी में भिगो के फिर उसको उबले हुए पानी में डाल के थोड़ा सा बॉईल करके फिर मैंने उसको पीस लिया है। मलाई वाली जो पनीर की कोफ्ते हैं तो उसका बेस इसी से बनेगा, क्योंकि ये उबले हुए हैं तो आपको इसको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसको थोड़ा सा चलाएंगे हम।
ये देखिए इसका बाइंडिंग हो रहा है। जैसे ऐसे जब इसे ये एकदम बाइंडिंग वाला हो जाएगा, हम थोड़ा सा इसका फ्लेम कम कर देंगे। 1 कप जो दूध लिया हुआ है इसको डाल देंगे। इसको पूरा का पूरा जो है पूरा मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो बाद में इसको स्ट्रेन भी कर सकते हैं, स्ट्रेन भी कर सकते हैं। छान लेने से जिसको बहुत ज़्यादा मतलब एकदम मुलायम पेस्ट चाहिए तो वो छान भी सकता है, लेकिन मैं नहीं छानूंगी क्योंकि मुझे ऐसा वाला थोड़ा सा जो थिक ग्रेवी है वही अच्छा लगता है। देखिए अभी ये बेस तो बन रहा है। अभी इसमें मैं जो जो हमारे मसाले डलेंगे वो मैं दे दूँगी, ज़्यादा कुछ नहीं, थोड़ा सा हाफ टी स्पून करके आपका ब्लैक पेपर पाउडर और स्वाद अनुसार चीनी। मैं इधर पे एक लास्ट में मैं चेक कर लूँगी। थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी कसूरी मेथी पाउडर, इधर पे हम बस एक चम्मच गुलाब का जो रोज़ वाटर है, गुलाब का पानी। आप लोग हो नहीं मेरे सामने, मतलब साथ तो हो नहीं, सामने हो। इसका ऑलरेडी जो फ्लेवर है कोफ्ते का, मेरा घर पूरा मतलब उसी के स्मेल से पूरा एकदम अभी भर गया है। देखिए कितना आसान है बनाना। ये ऑलमोस्ट रेडी है, ज़्यादा कुछ नहीं और। बस अब हम इसमें देंगे थोड़ा सा, अगर आपको पतला चाहिए होगा तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। मेरे लिए ये ठीक ही है, मैं ज़्यादा पानी तो इसमें पानी मुझे ऐड नहीं करना है। और इसके बाद हम जो यूज़ करेंगे, थोड़ा सा इसमें हम देंगे, ऐड करेंगे जो है चीज़। हमारा जो चीज़ था, इससे वो जो मैंने जो नाम दिया है, अंदर भी चीज़ बाहर भी चीज़, Amul चीज़, तो चीज़ी मलाई कोफ्ते। तो आपको ग्रेवी में भी चीज़ का टेस्ट मिलेगा, अंदर भी चीज़ का टेस्ट मिलेगा, जो किशमिश और आमंड का जो मिठास है वो भी मिलेगी। <coughs> देखिए ये सॉस कितना चीज़ी और क्रीमी है। बस लास्ट मुझको एक ही चीज़ देनी है, वह है आपका ये जो है Amul की फ्रेश क्रीम। फ्रेश क्रीम में डब्बा टाइप का फ्रेश क्रीम है, this one. ये है Amul वक्त की फ्रेश क्रीम जो मैं इसमें डाल ली है, तो वो देना है मुझे। ये रख दो थोड़ा सा उधर पे। ओके, हम इसको एकदम कम कर देते हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे। आहा, कितनी सुंदर दिखने की अभी देख रही है, देखो दोस्तों कलर देखिए, पूरा एकदम क्रीमी वाइट वाला कलर भी आ गया है। और मेरा ये कंप्लीट भी हो गया है, ग्रेवी is ready. देखिए कितनी जल्दी बन गई है। बस मैं थोड़ी सी इसको टेस्ट कर लूँगी। आहा, नमक थोड़ा सा, थोड़ी सी नमक, थोड़ी सी चीनी लगेगी।
ज़रूर ट्राई कीजिए, ज़रूर। आप एकदम भी लाइक डिसअपॉइंट नहीं होंगे। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, चीज़ी मलाई कोफ्ता। ओके, सॉस एकदम डन है, तो मेरा सॉस भी बन गया है। और तो हम पहले क्या करेंगे, प्लेटिंग के लिए इधर पे तो हमने ले लिया है। ये कितने अच्छे से प्लेटिंग भी मैं आपको दिखा दे रही हूँ। मैं ये वाला प्लेट यूज़ करूँगी प्लेटिंग के लिए। मैं छुरी से इसको आराम से, ये देखो गाइस, शेल इसका कितना पतला है, अंदर से फुल कुक्ड और कितना सुंदर दिख रहा है। तो ऐसे ही जो पांचों के पांचों हैं। एक मैं टिप दूंगी आपको आज, जब भी आप जो ये कोफ्ता या बहुत सॉफ्ट कुछ चीज़ें ऐसे आप काटना चाहेंगे तो देखिए इसका जो ब्रिसल्स है ना, ऐसे ब्रेड कटर जो नाइफ है वो यूज़ कीजिएगा ज़रूर, नहीं तो ये इतने सॉफ्ट होते हैं ना, आपके कोफ्ते जो है पूरे के पूरे टूट जाएंगे। अंदर में आमंड चीज़ और इसकी फीलिंग, आमंड चीज़ और किशमिश की फीलिंग दिखाइए थोड़ा सा। ये अभी मैं इसका प्लेटिंग दिखाऊंगी।
अभी हम इसके ऊपर दे देंगे थोड़ी सी स्वीट पेपरिका या फिर थोड़ा सा इसके ऊपर देंगे कसूरी मेथी पाउडर, সাথেই সেট করে দিই। একটুখানি প্রোডাক্ট तो थोड़ा सा फ्रेश कोरिएंडर चॉप कर लेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया, चलिए गाइस, तो हमारा तो जो चीज़ी वाली जो मलाई कोफ्ते थे, थोड़ा सा यूनिक है, थोड़ा सा इनोवेटिव है, लेकिन थोड़ा सा क्लासिक भी है। तो होपफुली आप लोगों को अच्छा लगा होगा। ये जो होममेड एकदम मलाई वाला चीज़ी वाला, ये आप जो है राइस के साथ भी खा सकते हैं और जो है आप नान या पराठे के साथ भी खा सकते हैं, पूरी के साथ भी खा सकते हैं या रोटी के साथ भी। तो होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। ये जो रेसिपी है आज की, अच्छे से दिखा दो। आप चाहे तो इसका जो ग्रेवी है ऊपर से भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं जस्ट नीचे से ही डाली। खाने के टाइम तो हम एक साथ ही खाएंगे। तो अगर आपको भी ये डिश अच्छा लगा हो तो झटपट बना लीजिए ये जो Amul वाले चीज़ी एकदम मलाई पनीर कोफ्ते। तो नेक्स्ट टाइम फिर से मुलाकात होगी Amul लाइव में। और thank you so much, thank you so much मुझे इनवाइट करने के लिए और मुझे ये चांस देने के लिए Amul फेसबुक पेज में।
অনিতা দি।
तो Amul को पहले तो बहुत सारे लोग हैं जिसके लिए आज मैं आप सबके सामने आई हूँ। उसमें से पहला जो है वो तो है Amul, जिसने ये चांस दिया है मुझे आज फेसबुक लाइव करने का। नेक्स्ट है अनीता दी, अनीता भट्टाचार्य दी। तो thank you so much, आज आपके वजह से मैं इधर पे आ पाई हूँ और सबको अपना रेसिपी शेयर कर पाई हूँ। और thank you so much Shalini, तुम भी मुझे हेल्प की हो इधर पे आने के लिए। Thank you so much. अगर आप लोगों को ये डिश पसंद आई हो,
তামান্না, তামান্না, তামান্না।
वाई लिखছে तो <coughs> ठीक है। तो लाइक आज के लिए तो इतना ही, और नेक्स्ट मुलाकात होगी आप सब लोगों के साथ नेक्स्ट नया कोई रेसिपी लेके। नया आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में नया अगर कुछ रेसिपी चाहिए होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मुलाकात होगी नेक्स्ट कोई Amul लाइफ में। Thank you so much. আমাকে আমাকে আমাকে।